आज हम बात करने वाले हैं Airtel miss call alert service को कैसे एक्टिवेट करते हैं। अगर आपका मोबाइल स्विच ऑफ रहेगा या फिर आप अपने मोबाइल को फ्लाइट मोड पर डालेंगे और उस दरमियान अगर आपको कोई भी कॉल करेगा तो इस तरह से आपको miss call alert का एक मैसेज मिल जाएगा। मैं आपको इस वीडियो में दो आसान तरीके बताऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने मोबाइल के डायलर में आना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक कोड डायल करना है, स्टार तीन सौ इक्कीस स्टार आठ सौ इक्यासी। ये कोड आपको डायल करना है और आखिरी में आपको हैश लगाना है। हैश लगाने के बाद आपको इसे अपने एयरटेल नंबर से डायल करना है। डायल करने के बाद कोड रन होगा और इस तरह से मैसेज आ जाएगा। अब यहां पर आपको रिप्लाई में दोस्तों वन टाइप करके इसे सेंड कर देना है। सेंड करने के बाद दोस्तों कुछ ही घंटों में या कुछ दिनों में आपके मोबाइल पर Airtel miss call alert service activate हो जाएगी, ठीक है। कोड रन हो रहा है, यहाँ पर एक पॉपअप आएगा यहाँ पर और यहाँ पर आपको ये बता रहा है कि अभी आपका जो सर्विस है कुछ टाइम में एक्टिवेट हो जाएगी। अब यहां पर आपको एक से दो घंटे भी लग सकते हैं या एक दो दिन भी लग सकते हैं, थोड़ा सा आपको वेट करना होगा, ठीक है। ये था हमारा पहला तरीका। अब मैं आपको यहां पर दूसरा तरीका बता देता हूं। दूसरा तरीका क्या है दोस्तों, आपको आना है प्ले स्टोर में और प्ले स्टोर में आने के बाद दोस्तों आपको एयरटेल thanks app को डाउनलोड कर लेना है, इसे ओपन करना है, इसके अंदर अपना मोबाइल नंबर डालकर रजिस्टर कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों क्या होगा, जब भी आपके मोबाइल पर दोस्तों कोई मिस कॉल आएगा, यानी कि आपका मोबाइल जब स्विच ऑफ रहेगा या फ्लाइट मोड पर आप अपने मोबाइल को डालेंगे और आपको किसी का कॉल आएगा तो आपको दोस्तों इस तरह से मैसेज मिलेगा। आप देखेंगे आपको यहाँ पर पता चल जाएगा। यहाँ पर मैं आपको मैसेज ऐप ओपन करके दिखाता हूँ। मैसेज ऐप को मैंने ओपन किया तो आप देखेंगे इस तरह से आपको miss call alert यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर दोस्तों आपको नंबर और नाम दिखाई नहीं देगा, ठीक है। ये कहाँ पर दिखाई देगा, इसके लिए आपको क्या करना है, आपको एयरटेल thanks app को ओपन करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा कॉल मैनेजर, आपको इसे ओपन करना है। इसे ओपन करने के बाद ऊपर में आपको एक ऑप्शन मिलेगा अलर्ट्स, आपको इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको miss call alert दिखाई देगा। अगर नंबर सेव है तो उसका नाम दिखाई देगा, इस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो उसका मोबाइल नंबर और यहाँ पर आपको टाइमिंग भी पता चल जाएगा कब उसने आपको कॉल किया था। टाइमिंग तो यहाँ पर भी दिखाई दे रहा है। तो इस तरह से दोस्तों आप दो तरीकों से एयरटेल सिम पर miss call alert service को एक्टिवेट कर सकते हैं, पता कर सकते हैं। अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प मिली है तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।